दोस्तों यार आज हमारे सामने खड़ी है कीवे की तरफ से आने वाली यार वेश्टी स्कूटर यार ये एक 300cc की स्कूटर है और डवल चैनल ABS के साथ काफी सारे फीचर्स आपको ओफर करती है तो आईए जल्दी से जान लेते हैं मेरा नाम है वीशेक और आप देख रहे हैं दिवल चैनल ABS भी देखने के लिए मिल जाएगा और क्या-क्या फंक्शन सोने वाले लुक तो आप देखी सकते हैं इसका नाम है कि वेग तरफ से आने वाला वेश्टी तो इसमें क्या-क्या फंक्शन से क्या वीचर हैं तो सारी जानकारी आईए जान लेते हैं तो सब से प पर indicator hazard light इसकी blink करने लगेंगी यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यू जनरेशन गाड़ी को देखने के लिए vehicle को subscribe करें और आपके CB गाड़ी से जोड़ी जानकारी हमसे comment में ले सकते हैं यहाँ पर इसमें आपको 135 mm का ground clearance देखने के लिए मिल जागा यह एक maxi scooter होने वाला है जो BMW के बेहाब पर बनाया है BMW का ऐसा scooter साती हो यार लगभग 10 लाग की range काता है यहाँ पर looks आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा शानदार होने वाला है और साथ में यार साती हो यह dual channel ABS के साथ इसमें आपको ऐसे functions कुछ देखने के लिए मिल जाते हैं जो ना तो कभी आपने scooters में सुने होंगे और ना ही कभी देखे होंगे साती हो यहाँ पर सबसे पहले यहाँ आपको इसका friend का look दिखा देते हैं तो यहाँ पर आपको यार प्रोजेक्टर लाइट्स देखने के लिए मिलेंगी DRLS देखने के लिए मिलेंगी कीवे की यहाँ पर batching है यहाँ पर DRLS है, hazard light है प्रोजेक्टर लाइट्स है, LED turn on indicator है AHO के साथ आने वाली है और साथ में यहाँ पर अगर हम बात कर लें तो यहाँ पर आपको 297 mm की डिस्की plate मिल जाएगी Dual Channel ABS के साथ आंगे भी ABS, पीछे भी ABS और यहाँ पर यह जो tire है इसका size आप देख सकते 110, 70 और यहाँ पर आपको 13 inch का tire देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा चला रहे हैं तो यह अपने आप ही hand warm हो जाएगा आपका यहाँ पर accelerator और दोनों ही तरफ तो यह functions बहुत ही ज़्यादा unique है अभी तक किसी भी bike वगेरा में नहीं आया premium segment में आता है और यहाँ से जब आप इसको on करेंगे तो इसका जो meter है वो on हो जाएगा और यह cluster है यह proper एक car की तरह देखने पर आपको लगेगा जिसमें digital और यहाँ पर आपको analog एक देखने के लिए मिलेगा RPM का meter अलग है digital meter अलग है यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आप इसको जब on करेंगे लोग खुलने के बाद यहाँ पर एक बर हम आपको करके दिखा देते हैं तो यहाँ से जब आप इस तरीके से इसको on करेंगे तो यहाँ से जो इसका meter है वो यहाँ पर on हो जाएगा और सारही functions दिखाएगा देखते हैं इसमें बता क्या क्या रहा है तो यहाँ पर आपको engine check बता रहा है ABS का sign बता रहा है और यहाँ पर आपको temperature बता रहा है range बता रहा है कितनी चलेगी RPM का meter बता रहा है top speed जो है वो यहाँ पर 140 के ऊपर तक यहाँ पर चली जाएगी इस गाड़ी की 300cc का scooter होने वाला एक बहुत जादा premium हैजर्ड लाइट का switch मिल जाएगा hand warmer यहाँ पर यह जो engine का kill से उचे है और यह जो आप accelerator देख रहा है इसमें hand warmer है और साथ में एक बार आईएस का हम आपको boot वगेरा खोल के दिखा देते है तो यहाँ से आपका boot भी खुल जाएगा fuel tank भी खुल जाएगा और यहाँ पर USB charging का socket है तो आप अपने mobile वगेरा को भी चार्ज कर पाएगे रख पाएगे यहाँ पर और साथ में space काफी अच्छा है अगर मतलब आप दूर से देखेंगे तो bergman की तरह लगेगा यहाँ पर आप खोलेंगे इसका boot तो यहाँ पर जब आप इसकी seat कोलेंगे तो आसानी से आपका helmet बन जाएगा यहाँ पर और थोड़ा बहुत सामान भी आप आसानी से रख सकते है तो कुछ इस तरीके से boot होने वाला है और एक इस scooter में बहुत ही जदा खास चीज होने वाली है तो वह हम आपको दखाएंगे लेकिन यहाँ पर जब आप इसकी seat को बंद करेंगे तो यह देख सकते है है डोलेक है को जिस तरीके से धीरे धीरे बंद होगी automatically ठप से नहीं किरेगी यह seat यह वाली चीज है यहाँ आप देख सकते है इस तरीके से या तो आप इसको बंद कर सकती है या फिर धीरे बंद होगी रियर का profile हम आपको दखा देते हैं तो यहाँ पर आपको line shape में LED tail light देखने के लिए मिल जाएगी LED turn on indicator line shape में देख सकते हैं जो blink करते हैं वो काफी यादा वो बना है इसका engine साती हूँ यह जो engine आप देख रहे हैं यह 278cc याने 278cc का engine होने वाला है जो 18.bhp की power 22Nm का torque देगा और खास चीज क्या है पता है बताईए देखिए हम आपको दखाते हैं तो यहाँ पर जो engine की fitting है वो बिलकुल mid में की है जैसे की बाइक्स में होती है उसी तरीके से बीच में engine की fitting की है जिससे गाड़ी बहुत ही ज़्यादा balancing होने वाली है और यहाँ पर आपको single exhaust देखने के लिए मिल जाएगा dual ABS आने वाला है और यहाँ पर आपको सातियों इसमें आपको alloy wheel भी देखने के लिए मिल जाएगा mudguard flap है को जिस तरीके से look है एक यार बहुत ही ज़्यादा शानदा look लगता है यहाँ पर आप देख सकते disc की plate दखा देते हैं तो rear में आपको disc की plate और ABS दोनों ही चीज़ें देखने के लिए मिल जाएगी साथ में खास चीज़ क्या है कि इसके mileage अब powerful गाड़ी है तो mileage क्या है कितना होने वाला है तो इसका जो mileage है वो लगबग आपको 30 kmpl तक का देदेगी ARAI में claim है 30 kmpl तक का आपको देदेगी mileage यार साथ यह हो एक powerful scooter होने के साथ साथ यह एक feature stick scooter ही इसको हम कह सकते है 12 liter का इसमें आपको fuel tank देखने के लिए मिलेगा जिसमें 5.5 liter reserve में देखने के लिए मिल जाएगा और साथ में साथ यह इसका weight होने वाला है लगबग 147 kg और underborne chassis पर यह बना है साथ यह और साथ में इसके अगर हम price range की बात कर लें तो यह आपको on road लगबग दिली में 3,60,000 की करीब पड़ जाएगा जो उपर नीचे जिसकी price हो सकती है आज के लिए इतना ही आपको कैसा लगा scooter कमेंट में जरूर बताना वीडियो को like और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी में भूलिए आज के लिए तना ही बहुत बहुत दन्यवा